जी, आप देख रहे हैं मेरा प्रोग्राम Breaking Barriers, मैं हूं आपकी होस्ट आलिया। वो कहते हैं कि अगर ਮੂੰਹ ਭੈੜਾ ਹੋਵੇ ਤੇ ਗੱਲ ਚੰਗੀ करनी चाहिए, और अगर कोई बंदा कोई ऐसी बुरी बात कह दे कि जिसकी तवक्को ही ना हो, इंतहा से गिरी हुई बात, और अगला बंदा हैरान परेशान रह जाए, तो पाकिस्तान में ऐसी बात पर आगे से कहा जाता है ਲੱਖ ਦੀ ਲਾਨਤ। तो ये ਲੱਖ ਦੀ जो मैंने कहा, इस पे हाथ भी इसी तरह दिखाया जाता है। तो आप देख रहे हैं कि थंबनेल पे Aishwarya Rai की जो तस्वीर है उसमें उनका हाथ इसी तरीके से है और सामने अब्दुल रज़्ज़ाक की तस्वीर है, तो वो उनको कह रही हैं ਲੱਖ ਦੀ ਲਾਨਤ। वैसे तो Aishwarya Rai को तो पता भी नहीं होगा अब्दुल रज़्ज़ाक है कौन। ये जो लानतें भेजी जा रही हैं, ये पूरी दुनिया से जो लोग हैं वो इकट्ठे हो हो के जोक दर जोक सोशल मीडिया पर आ रहे हैं और अब्दुल रज़्ज़ाक साहब पर लानतें भेज रहे हैं। हैं जी, खूब लानत मलामत हो रही है। वो मैंने कहा कि Aishwarya Rai को तो पता भी नहीं होगा कि हैं कौन ये साहब, मतलब तुम हो कौन? आंखें तुम्हारी पूरी खुलती नहीं, मिच्ची मिच्ची आंखें जो हैं वो खुलती हैं, लगता है बंद आंखों के साथ तुम बोल रहे हो, बोलने की तमीज़ नहीं, कितनी तुम्हारी तालीम, क्या तुम एक क्रिकेटर हो तो तुम क्रिकेटर बन के रहो। मुझे ये समझ में नहीं आती कि ये Madrasa Chaap Crickters जो हैं रेडिकलाइज्ड, अब्दुल रज़्ज़ाक Madrasa Chaap रेडिकलाइज्ड क्रिकेटर है, मैं मैं कह रही हूँ ये, इसकी वजह यह है कि उसने ये साबित किया अपनी बात से कि वो ये है, तो इनको ना अपना चोला बदल लेना चाहिए। इसकी वजह यह है कि जो ये अंदर से है ना, उनको वो वाला चोला पहनना चाहिए और वो है मुल्ला का चोला। मौलवी बन जाना चाहिए इनको, टोपी पहन के ये शलवार घुटनों तक चढ़ाएं और निकल जाएं ये दर्स देने के लिए कि भाई किससे शादी करोगे तो सालेह औलाद पैदा होगी, अच्छी औलाद पैदा होगी, नेक औलाद पैदा होगी, और किससे तुम शादी करोगे तो नेक औलाद पैदा नहीं होगी। ये क्रिकेटर का तो काम है नहीं। लेकिन हम ये देखते हैं कि एक अरसे से बारी बारी कई एक मरतबा क्रिकेटर्स आते हैं और ऐसी कोई बात कर जाते हैं कि सब हैरान परेशान अपने सर पकड़ के बैठ जाते हैं कि इस बंदे ने क्या बात की है, ये क्या इंप्रेशन गया। यार आप पाकिस्तान का नाम रोशन करने बाहर जाते हैं या आप बदनाम करवाने जाते हैं, और ये क्या बातें कर रहे हैं आप? आपका ताल्लुक क्या है Aishwarya Rai से? आप उसको जानते क्या हैं? कौन हो तुम? मैं वही बात की, मतलब एक दुनिया की हसीन तरीन औरत एक तुम हो। तो बात दरअसल ये है कि उन्होंने जो बात की है ना, अच्छा अब आप नाराज़ होंगे कई लोग इसके ऊपर ना, मैंने जब लिखा सोशल मीडिया पे तो उस पर भी कई लोगों ने आके जो है कि भाई अपनी शक्ल तो आप देखें, भाई मेरी शक्ल तो मैं देखी नहीं, कोई मसला नहीं है, मुझे पता है बड़ी हसीन हूँ मैं भी, लेकिन मैं बात ये करना चाह रही हूँ, अब मैं यहाँ पर ये कहूँ कि कहाँ राजा भोज और कहाँ गंगू तेली, तो मैं ये वाली मिसाल भी नहीं दे सकती क्योंकि इसके ऊपर कोई ज़ात पात का मामला आ जाता है और हम ज़ात और पात में यकीन नहीं रखते, तो इस बिना पर मैं जो है वो शक्ल दरमियान में ला रही हूँ। तो सिलसिला ये है कि जो अब्दुल रज़्ज़ाक साहब ने बात की है ना, इसके अंदर दो एंगल बड़े अहम हैं। वो सिर्फ ये नहीं है कि वो जनाब उन्होंने जो है वो Aishwarya Rai पे ये बात की, नहीं।
एक तो ये कि किसी की औलाद को बीच में लाना, दूसरा ये कि इसके अंदर उनकी जो जहनीत है वो है कि हिंदू है वो और एक्टर है। ये दो एलिमेंट्स जो कि मुल्क के अंदर जो आम मासेस में के जहनों में पले बड़े हैं ना, नशोनुमा होके वो जवान हो चुके हैं, ये एहसासात और ये फीलिंग्स और ये नज़रियात यही उनकी इस बात में झलक रहे हैं। उन्होंने बात क्या की, देखिए उन्होंने जो बात की ज़रा उसके ऊपर बात कर लेते हैं ताकि पता चले कि उन्होंने कहा क्या है।
अगर आपकी सोच ये है कि मैं Aishwarya Rai से शादी करूं और वहाँ से बड़ा नेक परहेजगार बच्चा पैदा हो तो कभी भी नहीं हो सकता। तो आपको पहले नीयत अपनी ठीक करनी पड़ेगी। और यहाँ बड़ी बातें भी चल रही हैं पाकिस्तान टीम की और प्लेयरों की, इनका क्या है सारा कुछ। तो बात यह है कि हमारी नीयत है ही नहीं कि हम किसी चीज़ को पॉलिश किया जाए, प्लेयरों को डेवलप किया जाए। अगर आपकी सोच ये है कि मैं Aishwarya Rai से शादी करूं और वहाँ से बड़ा नेक परहेजगार बच्चा पैदा हो तो कभी भी नहीं हो सकता।
हिंदू है और Aishwarya Rai एक एक्टर है, एक फीमेल एक्टर है, वो तो फिल्मों में काम करती है। तो ये दोनों चीज़ें हैं कि आर्ट को, फिल्म को, कल्चर को हमने जितना डिग्रेड किया है मुल्क के अंदर पाकिस्तान में, तो वो तो अब लोगों के नज़रियात ही हैं। वो क्या कहते हैं उस पर कंजर खाना और इस तरह की क्या लगा रखा है, यही बोलते हैं ना। आर्टिस्टों को ये बोला जाता है, गानों को, सिंगिंग को, मौसीकी को और फिल्मों को ये बोला जाता है। तभी तो ये हाल है आपका कि आपका कोई सॉफ्ट इमेज दिखाने के लिए कुछ है ही नहीं आपके पास। और उनके सॉफ्ट इमेज जो है, उनकी फिल्म इंडस्ट्री इस वक्त पूरी दुनिया पर राज करी है भाई। वो उससे क्या क्या काम ले रहे हैं आप ये तो देखिए, और उनका कितना पैसा, कितनी उससे जो है उनकी इकोनॉमी कहाँ पर है आप देखिए, उनका कितना हिस्सा है ये आर्ट, फिल्म और कल्चर का। तो आपका जो हिस्सा नहीं है ना, जो इस ज़बूं हाली पर आप औंधे पड़े हुए हैं, उसकी वजह यह है कि आपने अपने मुल्क में लोगों के ज़हनों में ये बिठाया है कि जो फिल्म में काम करता है, जो गाने गाता है, वो तो मतलब कंजर खाना है, ये क्या है जी। तो ये तो ये इसके इसके साथ शादी करोगे तुम। वो कहते हैं ना कि वहां पे तो ये बात कही जाती है कि कोई अगर कह दे कि हाँ जी क्या कि जनाब वो टीवी पे काम करते हैं, खैर अब तो नहीं, अब तो करोड़ों में तनख्वाहें लेते हैं टीवी वाले, लेकिन यही बात की जाती है थी ना कि टीवी पे काम करते हैं या फिल्म में काम करते हैं, ये तो करते हैं, वैसे काम क्या करते हैं, करते क्या हैं आप? यानी उनका ख्याल ये अगर कोई कर रहा हो तो कर भी रहा है तो चलो बुरी बात है, लेकिन शौक में कर रहा होगा। ये जहाँ की सिचुएशन होगी ना, वो आप सोचें। और फिर दूसरा ये कि जो हिंदू हो ना, गैर मजहब है, और एक तो सबसे बड़ी ये बहुत सारे लोग जो हैं इनमें से जिन्होंने तालियां पीटी ना पीछे, शाहिद आफरीदी और शाहिद गुल, क्या नाम है उनका, वो यानी आप अंदाज़ा करें, शाहिद आफरीदी जैसा बंदा साथ बैठा है और वो ताली पीट रहा है इस बात पर और हंस रहे हैं मुंह नीचे करके। अच्छा, अब आप कहेंगे शाहिद आफरीदी जैसा बंदा, उनकी तो आदत है इस तरह की बातें करना, वो तो पता नहीं पहले कौन कौन। अच्छा, शाहिद आफरीदी का कोई अफेयर उन्होंने चलाना हो ना, वो वहाँ की अदाकारा छोटी से छोटी और बड़ी से बड़ी आ जाए, वो कहेंगे फटाफट कोई गल ही नहीं, फैलता है तो फैल जाए, बस चक्कर चलाओ, चाहे वो हिंदू हो ईसाई हो कोई भी हो। लेकिन अगर शादी करनी होगी तो फिर तो आपको पता है मुसलमान होना जरूरी है, वरना औलाद जो है साले पैदा नहीं होगी। मुझे ज्यादा मतलब एक तो गुस्सा उसके ऊपर जो मजीद गुस्सा आया वो इस बात पर आया कि भाई आप दूसरों की औलादों को भी बीच में घसीट रहे हैं। आप सोचें जरा कि आप कह क्या रहे हैं। तो उसमें जो मैंने आपको बात की ना कि ये जो दो एलिमेंट्स हैं वो इसमें शामिल हैं, आप यकीन करें, बल्कि यकीन क्या करें नजर आ रहा है। एक आपका ये कि गैर मजहब का होना और दूसरा आप कहेंगे कि शादी करनी है तो चलो फटाफट जो है ना ये सवाब कमाओ और उसको मुसलमान कर लो। ये तो आपको पता है एक तमगा होता है अपने उस पर लगाना, सवाब दारैन हासिल करें, कब्र के अजाब से बचें, ऊपर जाके आपको बहत्तर हूरें मिले, ये सब आप कर लें भाई। कभी आप कोई काम किसी नेकी को इसलिए भी कर लिया करें, सवाब नहीं बल्कि इसलिए कर लिया करें किसी का भला हो जाएगा। लेकिन वो कहते हैं ना नेकी कर दरिया में डाल। अब उस बात पर आते हैं, आप कहेंगे उन्होंने तो माफ़ी मांग ली पानी पानी ये जो माफ़ी मांगी है ना ये दिल से नहीं मांगी है, ये उन्होंने जब लानते मलानते हुई हैं, लानत पे लानत पड़ी है, तो फिर उन्होंने कहा उनते कोई चारा नहीं, उनते माफ़ी मांगनी पैनी है। तो उसके बाद अब्दुल रज़ाक सामने आए और उन्होंने Aishwarya Rai से माफ़ी मांग ली। Aishwarya Rai ने तुम्हारी माफ़ी सुनी नहीं होनी, उसे पता ही नहीं होना तुम हो कौन। उन्होंने कहना क्या यार चलती रहती हैं चीज़ें, पता नहीं बताया भी होगा किसी ने नहीं, सोशल मीडिया पे शायद वो कभी देख लें आगे चल के, वरना क्या। तो माफ़ी जो मांगी ना, जरा अंदाज़ा करेंगे, माफ़ी के अल्फाज जरा सुन लें आप।
जी, मैं हूं अब्दुल रज़ाक और कल प्रेस कॉन्फ्रेंस में क्रिकेट की बात हो रही थी, कोचिंग की बात हो रही थी और इंटेंशन की बात हो रही थी और मेरी ज़ुबान फिसल गई और मैंने एग्जांपल कोई और देनी थी पर वो Aishwarya जी का नाम मुझसे निकल गया। मैं रियली अपॉलोजाइज करता हूँ और सॉरी करता हूँ उनसे और मेरी ये इंटेंट नहीं थी और मैंने मिसाल कोई और देनी थी पर ये निकल गया। I am really apologise.
को कहा कि उनकी ज़हनियत क्या, अच्छा इस माफ़ी से अगर ज़हनियत बदल जाएगी तो मैं छोड़ देती हूँ उनको, हाथ हौला रख लेती हूँ, लेकिन उनकी ज़हनियत नहीं बदलेगी इससे। अंदर खाने बैठ के आपस में सब यही बातें कर रहे होंगे, मजाक उड़ा रहे होंगे, यार की हो गया, क्या है, ले सही थे क्या है, कोई गलत क्या ऐसी, अब देखो ना हिंदू नु और की कही है, यही कहना सी, तो ये वाली बातें चल रही होंगी। और जो वो हंसे हैं ना, तालियां पीटी हैं, वैसे शाहिद अफरीदी ने उसके बाद जो है उन्होंने कहा है कि जनाब मुझे तो पता ही नहीं चला कि इसने क्या क्या दिया, मतलब इतने मासूम छुन्ने का कि अफरीदी साहब आपके पता ही नहीं चला कि क्या क्या दिया उन्होंने। उनका मुझे नहीं पता, मैंने तो गलती से बजा दी, चलो कोई बात नहीं। लेकिन एक बात यह है कि जो शोएब अख्तर है उन्होंने इसको जो है वो सही आड़े हाथों लिया, उन्होंने बड़ा वो कंडेम किया, उन्होंने ट्वीट की इसके ऊपर शोएब अख्तर ने, और ट्वीट करके कहा कि ये जो कहा ये बड़ी गलत बात की है, ऐसा नहीं कहना चाहिए था, मैं इसको कंडेम करता हूँ। फिर उसके बाद जो है वो जो शाहिद आफरीदी ने ये कह दिया कि भाई मैंने मुझे तो पता ही नहीं चला तो उसको उन्होंने रीट्वीट भी किया कि चलो अब थोड़ा सा क्रिकेटर्स का भी थोड़ा भरम रख लिया जाए वगैरह वगैरह। मतलब यकीन करें आप इससे पता चलता है कि क्या आपका मयार है हाँ आपकी ट्रेनिंग क्या होती है, आपकी तरबियत क्या होती है, इससे पता चलता है आपकी ब्रॉटअप का, आपको कैसे परवान चढ़ते हैं आप घरों के अंदर और वैसे कि ये वाली जहनीत है आपकी, किसी को आप इस तरह उठ के जो है कह देंगे, दुनिया की इतनी बड़ी सेलिब्रिटी को ऐसे मुँह उठा के आप ये इस तरह कह देंगे। तो बड़े ही शर्म की बात है, मैं इसको शदीद तरीके से कंडेम करती हूँ। आप कहेंगे इतना कुछ तो कह दिया तो अब क्या कंडेम अभी भी बाकी है? है बाकी, क्योंकि ये इनकी हरकतें नहीं ख़त्म होनी। मैं आपको बता रही हूँ, ये इसी तरह सिलसिला चलता रहेगा और ये जो माफ़ी मांगी गई है, ये सिर्फ माफ़ी बराए माफ़ी है। इसका इस चीज़ से कोई ताल्लुक नहीं कि उनकी जो दिल में जो है वो बदल जाएगा।
मैं आईएसआई में काम कर चुकी हूँ। पाकिस्तान का फ्यूचर पॉलिटिशियंस नहीं, वहाँ की आर्मी डिसाइड करती है।
ये ये क्लिप वायरल हो रहा है और हम तक व्हाट्सएप के थ्रू पहुंच रहा है। अब आपको लगता है कि कैटरीना कैफ जैसी कोई लड़की आईएसआई में काम कर रही होगी? मतलब कैटरीना कैफ जैसी लड़की तो सिर्फ हमें बॉलीवुड में ही मिल सकती है, वहीं पे काम कर, या फिर हम इसको इस तरह कह सकते हैं कि वो आप ऑनलाइन जब मंगवाते हैं तो कोई चीज़ निकलती है और जब आप उसको देखते हैं तो कुछ और होता है, पहुंचता है तो कुछ और होता है, तो ये तो फिर यही हो सकता है। अच्छा, इसी बात पर एक और चीज़ भी, और वो ये है कि डीजी आईएसआई जो है हमारे, इतने हैंडसम, इतने गबरू जवान, कभी आपने उनकी जो तारीफ़ें सुननी हो तो आप जो हमारी जर्नलिस्ट गरीदा फारूकी साहिबा उनसे आप सुनिए, सही सही जो नक्शा है ना वो पेश करती हैं, बहुत ही गबरू जवान और ज़बरदस्त किस्म की शख्सियत है इनकी। और आपने एक इस किस्म की सबसे बुरी तस्वीर जो है ना उनकी ढूंढ के लगाई, सर ए कोई गलती ना हुई। और फिर ये कि ये मतलब नैरेटिव ही गलत है। आप कह रहे हैं कि सारा जो मुल्क का निज़ाम नस्क है वो उनके हाथों में, कहाँ सर, क्या हो गया पचहत्तर सालों में हमने तो कभी ऐसा नहीं देखा। सर कैसी बात करें, उनका तो कोई अमल दखल ही नहीं है बीच में, सब कुछ हमारा प्राइम मिनिस्टर करता है, everything president, prime minister. Khan साहब जब थे क्या करते थे, मतलब कंटेनर पे चढ़ के वाट लगा दी उन्होंने, हर रोज जो है वो कहते थे ऐसी की तैसी करते थे, आग बगूला जनरल बाजवा के तो वो लत्ते लिए उन्होंने, कहीं देखा है आपने? आप कहने वो तो बेचारे भीगी बिल्ली बन के बने बैठे रहते थे हर रोज, मतलब पता नहीं किस तरह नींद आती होगी बाजवा सबको कि पाए अगले दिन जब सुबह उठ रहे हैं तो खान साहब ने आज तो तकरीर करनी है कंटेनर पे, वो कौन सी तकरीर करनी है और मुझे।
मीर जाफ़र, मीर सादिक, गीदड़ और अब क्या कहना है अगला? वो उनके तो पता नहीं वो तरा निकल जाता होगा जब तकरीर शुरू करते होंगे। आप कह रहे हैं कि उनका अमल दखल है, कहो जी गल्ला कर रहे हो तुसी, हमने तो नहीं देखा आज तक, मैं आपको बता रही हूँ। नहीं नहीं सर, ऐसा कमांडिंग हम हमारा प्राइम मिनिस्टर होता है, वो कहता है कि किसी की मजाल नहीं, मैं तो ऐसी की तैसी करके रख दूंगा। वो अलग बात है कि बेचारे बाद में जो है वो जेलों में जाना पड़ता है, डिस्क्वालीफाई भी हो जाते हैं, बाहर भी चले जाते हैं, मतलब सबके सभी जो है वो सकूनत बाहर इख्तियार कर लेते हैं और जाना पड़ता है, मतलब जिला वतन, सबके सब जिला वतन हो जाते हैं, पता नहीं क्यों, बात कोई ऐसी नहीं है। अच्छा, ये जो आप बात शायद इसलिए कर रहे हो, मुझे लगता है कि इन्होंने इसलिए बात की है कि ये दस दस साल के लिए जो डिक्टेटरशिप आ जाती है सर, ये तो मतलब कोई ना कोई तो सूरमा आ ही जाता है ना बीच में, है जी, वो कहता है हट जाओ पीछे। तो वो अलग बात है कि मतलब पचहत्तर सालों में चालीस पचास साल हो जाता है, कोई ऐसी बड़ी बात नहीं, छोटी मोटी मुद्दत है। बड़े बड़े शहरों में छोटी छोटी बातें होती है, नहीं छोटे छोटे शहरों में बड़ी बड़ी, पता नहीं कुछ ऐसे ही है चक्कर शाहरुख खान की फिल्म का। फिल्मों में आप कुछ ज़्यादा ही घुस गए हैं, आपसे इजाज़त लेते हैं, दोबारा मुलाकात होगी।